Morning students, आज हम हिंदी व्याकरन का पार्ट वैल सर्वनाम करेंगे सर्वनाम शबद दो शबदों के मेल से बना है सर्व रस नाम सर्व का मतलब सब नामों संग्याओं के बतले जो शबद आते हैं उन्हें सर्वनाम कहते हैं और इसे हम ऐसे भी कह सकते हैं संग्या के स्खान पर प्रयोग होने वाले शबद सर्वनाम कहलाते हैं जैसे मैं, तू, तुम, आप, ये, वे, वे, आदी जैसे अजे दिल्ली में रहता है वे सात्वी कक्षा में पढ़ता है उसकी आजू दस वर्ष है उसके पिता जी अधियापक है वे हर रोज स्कूल जाता है यह उसका गर है अभ्यूक्त वाक्यों में अजे संग्या है पहले वाक्यों में तो संग्या का प्रयोग हुआ है और अगले वाक्यों में संग्या के स्थान पर सर्वनामों का प्रयोग हुआ जैसे वै उसकी उसके वै यह उसका आदी अता ये सबी शबल सर्व नाम है इसी तरह संग्या के स्थान पर प्रियोग होने वाले शबल सर्व नाम कहलाते हैं सर्व नाम के बेद सर्व नाम के निमनिक्त शहित बेद होते हैं पुर्ष वाचक सर्व नाम सेकिंड निश्चे वाचक सर्व नाम थर्ड अनिश्चे वाचक सर्व नाम फॉर्ड संबंद वाचक सर्व नाम फेफ प्रेशन वाचक सर्व नाम सेक्स निज वाचक सर्व नाम फर्स्ट पुर्षवाचक सर्वनाम बोलने वाला अपने लिए सुनने वाले के लिए तथा किसी अन्य वेक्ति के लिए जिन सर्वनाम शब्दों का प्रियोगता है उन्हें पुर्षवाचक सर्वनाम कहते हैं जैसे पुर्षवाचक सर्वनाम के तीन बेद होते हैं पर्स्ट उत्तम पुर्षवाचक सर्वनाम, सेकिन मद्यम पुर्षवाचक सर्वनाम, थर्ड अन्य पुर्षवाचक सर्वनाम, उत्तम पुर्षवाचक सर्वनाम बोलने वाला व्यक्ति, जिन सर्वनाम शब्दों का परियोग आपने लिए करता है, उन्हें उत्तम पुर्ष बोलने वाला व्यक्ति जिन सर्वनाम शब्दों का परियोग सुनने वाले के लिए करता है उन्हें मद्यम पुर्षवाचक सर्वनाम कहते हैं जैसे तुम आप तुम तुने आपके आपने तुझे आदी थर्ड अन्य पुर्षवाचक सर्वनाम जिन सर्वनाम शब्दों का परियोग बोलने वाला लिखने वाला या सुनने वाला किसी अन्य व्यक्ति के लिए करता है उन्हें अन्य पुर्षवाचक सर्वनाम कहते हैं जैसे वे, वे, यह, यह, उनका, उन्होंने, उसे, उसका, उन इसना पुष्वाचक सर्वनाम बोलने वाला अपने लिए सुनने वाले के लिए तथा किसी अन्य वेक्ति के लिए जिन सर्वनाम शब्दों का प्रियोग करता है उन्हें पुष्वाचक सर्वनाम कहते हैं सेकिन निश्चे वाचक सर्वनाम जिन सर्वनाम शब्दों का प्रियोग किसी निश्चित वस्तु वेक्ति या गटना के लिए किया जाता है उन्हें निश्चे वाचक सर्वनाम कहते हैं ये बारत के प्रथम राश्ट्रबती है ये लड़का है वै लड़की गा रही है इन वाक्यों में ये ये और वै निश्चित वेक्तियों की और संकेत कर रहे हैं अता ये निश्चे वाचक सर्वनाम हैं तर्ड अनिश्चे वाचक सर्वनाम जिन सर्वनाम शब्दों से निश्चित वस्तु एम व्यक्ति का बोध ना हो बोध मलब हमें उसके बारे में बिलकु पता ना चले अच्छी तरह से उन्हें अनिश्चे वाचक सर्वनाम कहते हैं तमारी मुठी में कुछ है बाहर कोई खड़ा है मामा जी मेरे लिए बहुत कुछ लाए हैं इन वाक्यों में कुछ कोई और बहुत कुछ शबल किसी का भी निश्चित बोध नहीं कराते अता ये अनिश्चे वाचक सर्वनाम हैं फोर्थ संबंध वाचक सर्वनाम जिन सर्वनाम शब्दों का परियोग आपस में दो अलग अलग बातों का संबंध जोड़ने के लिए किया जाता है उन्हें संबंध वाचक सर्वनाम कहते हैं जैसे जिसकी लाठी उसकी बैंस जो गरचते हैं सो बरसते नहीं जो बोया वही काटा इन वाक्यों में जिसकी उसकी जो सो जो वही शबन परस्पर संबंध जोडने का काम कर रहे हैं अधा ये संबंध वाचक सरवनाम है फिप प्रेशन वाचक सरवनाम जिन सरवनाम शब्दों का परयोग प्रेशन पुछने के लिए किया जाता है उन्हें प्रेशन वाचक सरवनाम कहते हैं से आपका क्या नाम है देखो बाहर कौन आया है आपको किसनी बेज़जा है और प्रेशनवाचक सर्वनाम में लास्ट में question mark आता है इन वाक्यों में क्या कौन और किसनी प्रेशनवाचक सर्वनाम है जिन सर्वनाम शब्दों का परियोग बोलने वाला अपने लिए करता है उन्हें निजवाचक सर्वनाम कहते हैं मैं स्वेम चला जाऊंगा तुम अपनी साइकल चलाओ मैं उनसे अपने आप निपट लूँगा इन वाक्यों में स्वेम अपनी और अपने आप शब्द करता के लिए प्रियोग हो रहे हैं अता ये निजवाचक सर्वनाम है इसमें भी सर्वनाम में आपको संटेंस दिये जाएंगे और आपने उसमें से ये बताना है कि ये कौन सा सर्वनाम है और लांस जो पीछे बॉक्स में दिये गे होते हैं इसको भी अच्छी तरह से आपने पढ़ना है क्योंकि आपको सही गर्थ फिलप्स और संटेंस जो है वो इसमें से आ सकते हैं तरह सकते हैं